आज हम ग्राम पेड़ी और तहसिल डोंगडगर के किसान से आज उसके खेत में मिलने आये हैं उनके द्वारा आरगिनिक खेती के और दिछच्च भी दिखाया आज उनसी पोस्ते हैं सर जी आपका नाम क्या है कलेश कुमार साव निवासी पेंड़ी और तहसिल कहां लगता है जीला राज नंगाओं अच्छा यह बताएं आपका दिहान इस मल्टिप्लाय के और कैसे गया पहले उप्यों कैसे किया आपने इससे पहले मैं चनबोया था लगभग आधा एकड़ तो उसके एक भाई लाया था उससे लेकर मैंने देखा जी और जिससे सब का फसल पानी और सब चीसे बरबाद हो गया जी लेकिन मेरा फसल ठीक था और फसल और मेरा लगभग आधा एकड़ में वही साढ़े चार कट्टा जी लगभग लगभग वही हो गया धाई क्युंट यह सब चीज और हमारे साहुजी के द्वारा बताएं कि ऐसा ऐसा होता है इसके डालने से और मतलब रासानी खाट कम होता है अब यह सारी चीज को क्लियर करने के पता चला कि अच्छा है तो इस साल मैं सबसे पहले सभी मतलब 11 एकड़ में मल्टिप्लायर का उप्योग किया है और इसके पहले कभी आरगेनिक या कोई भी जवी खाद नहीं डालते थे नहीं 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 के वह गुबार खाद जो है यह वहीं डालता था उसके अलावार कुछ नहीं है और मतलब रसानी खाद का सबसे ज़्याद करता था तो अच्छा रसानी खाद में फिर क्या कमी किया आपने पहले जैसे कड़ में डालता था मतलब 25 परसेंट कम करने से आपके यह जो फसल में कोई प्रभाव तो नहीं पड़ा और अच्छा है और आने वाले भाई से और सब को इसके बारे में बताऊंगा और मेरा फ आपका फसल पिछले की तुन्ना में बहुत अच्छा है तो इसका मतलब और मतलब पैदावार बढ़ने के भी समान होगी जब यह तो लग रहा है अभी कटाई तो नहीं हो है कटाई होने बाद पता चलेगा लेकिन बालिस पता चल रहा है तो बादन कुछ नो कुछ तो सब्सक्राइब करा